हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है मैं आज रहीम दाज़ी का एक दोहा पढ़ा रही हूँ तो चलो में शुरू करती हूँ रहीमन रिस्कों छाडिके करो गरीबी बेस मीठी बोलो ने चलो सभे तुमारो देश सबसे पहले शब्दार देख लीजिए रिस्क का मतलब होता है क्रोध या गुसा और चाडिके का मतलब होता है छोड कर ने मतलब नमรता पूरवग और देश से मतलब इहां पर संसार से है इस दोहे में रहीम दाज़ी ने हमें साधिकी से रहने की सीख दिये हमें हर तरह के शानों शौकत से दूर रहना चाहिए और हमें नम्रत बूर्वग वेवार करना चाहिए अब इस दोहे का पहले मैं आपको सरालर्थ बताऊंगे और उसके बाद भाबर्थ बताऊंगे आप बीडियो को लास्त तक देखिएगा तो पहले सरालर्थ देख लीजिए रहीमन रिस को छाड़ी के रहीमन मतलब रहिंदाजी रहिंदाजी कहते हैं कि रिस मतलब क्रोध या गुस्से को छाड़ी कहनी छोड़कर हमें गुस्से को छोड़कर करो गरीबी भेस करो मतलब करना चाहिए गरीबी भेस से मतलब यहाँ सादगी से रहने से है कि हमें सादगी के साथ रहना चाहिए आगे देखिए मीठी बोलो ने चलो मीठी बोलो यह रही हमें सभी से मीठा मीठा बोलना चाहिए और ने चलो से मतलब है यहां पर कि हमें सभी के साथ नम्रता पूर्बग वैवार करना चाहिए सबे तुम्हारों देश, सबे मतलब सब, तुम्हारों मतलब तुम्हारा ही देश है, कि सब तुम्हारा ही देश है इसका मतलब ये है कि जब हम नम्रता पूर्बग ब्यवार करेंगे सबी के साथ तो पूरे संसार में हमारी प्रतिस्टा बढ़ जाएगी, हमारी प्रसिद्धी हो जाएगी अब इसका आप भाबर देख लीजिए रहीम दाजी कहते हैं कि हमें क्रोध को छोड़ कर साधिगी के साथ रहना चाहिए प्रेम पूर्बग मीठी वानी बोलनी चाहिए सभी के साथ नम्रता पूर्बग व्यवार करना चाहिए जिससे संपूर संसार में हमारी प्रतिस्टा बढ़ेगी आश्र करते हूँ कि आपको दोहा पसंद आयोगा धर्यवाद